हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर mathematics पूछा जाता है, मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें मैंने अभी calculus of variation पढ़ाना स्टार्ट किया, जहां पर मैंने एक वीडियो अपलोड किया है और जो यूलर लैग्रांज इक्वेशन है उसको मैंने बताया, उस पर बेस्ट क्वेश्चंस बताए कि कैसे हम यहाँ पे कोई भी फंक्शनल अगर हमें दे रखा है तो उसका एक्सट्रीमल फाइंड कर सकते हैं by using of Lagrange Euler equation. आज मैं कुछ Particular Cases बताऊंगा जो हमारे पास यूलर लैग्रांज इक्वेशन होती है, अगर उसके अंदर लाइक एक्स की टर्म नहीं आ रही फंक्शन के अंदर, या वाई की टर्म नहीं आ रही है, या वाई डैश की टर्म नहीं आ रही है, तो उस वाले केस में उसका जो सिंपलेस्ट फॉर्म होता है वो क्या होता है, अगर हम वो यूज करते हैं तो क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर सकता है। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सर अगर हम यूलर लैग्रांज इक्वेशन को ही लें और वो स्पे, जो स्पेशल वाला जो फॉर्म है उसको यूज ना करें तो क्या उससे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा? भैया उससे भी हो जाएगा, पर उससे टाइम खराब हो जाएगा आपका। क्लियर है? तो टाइम को बचाना है तो ये स्पेशल केसेस को याद रखोगे तो इजीली हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सर स्पेशल केसेस होते क्या हैं। जैसे मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं कि अगर हमारे पास एफ अगर हम कोई फंक्शन दे रखा है तो हम जानते हैं कि del f by del y minus का d by d x of del f by del y dash is equal to zero. भैया ये हमारे पास क्या होता है, यूलर लैग्रांज इक्वेशन होती है, है ना, जिससे हम किसी भी फंक्शन का एक्सट्रीमल निकाल सकते हैं फंक्शनल का, राइट। अगर ये हमारे पास जो फंक्शन होता है ये होता है x y and y dash का फंक्शन, राइट। भाई इसमें x भी आता है, y भी आता है और y dash भी आता है, है ना। तो इसकी वैल्यू उठा के यहाँ रखते हैं और सॉल्व करते हैं, तो इससे एक्सट्रीमल आ जाता है। अब पहला केस यहाँ पे ये बनता है कि भैया अगर इसके अंदर हमारे पास y dash नहीं आ रहा, मतलब सिर्फ x और y की टर्म आ रही है, राइट, तो उस वाले केस में क्या होगा? तो भैया अगर y dash की टर्म नहीं आ रही है तो यार ये जो del f by del y dash है ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अरे भाई ये वाली टर्म नहीं आएगी ना, क्योंकि अगर y dash नहीं है तो y dash के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करोगे तो जीरो आ जाएगा, तो सिर्फ हमारे पास ये टर्म बचेगी। मतलब जो हमारे पास ये इक्वेशन का फॉर्म आएगा ये क्या आएगा, del f by del y minus zero is equal to zero, right. इसका मतलब क्या आएगा, del f by del y is equal to zero, और फिर जो भी हमारे पास फंक्शन होगा उसकी वैल्यू उठा के यहाँ सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सेकंड केस लेते हैं कि अगर हमारे पास यहाँ पे सेकंड केस की बात करें कि ये जो फंक्शनल है अगर इसके अंदर हमारे पास x और y की टर्म नहीं आए, सिर्फ y dash की टर्म आए। अब देखो यार x और y की टर्म नहीं आ रही, तो यार y की टर्म नहीं आ रही तो ये पार्शियल डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यार ये जीरो होगा माइनस का d by d x of del f by del y dash is equal to zero. अगर हम दोनों तरफ इसका इंटीग्रेशन करें तो यार यहां से हमारे पास क्या आएगा, del f by del y dash is equal to constant. तो यार ये हमारे पास उस वाले केस में इस इक्वेशन का फॉर्म ये आ जाता है। क्लियर है? अब बात करते हैं कि चलो वाई डैश नहीं है, सेकंड में हमने बात कर दी कि भैया एक्स वाई नहीं है। अब बात करते हैं कि अगर हमारे पास वाई नहीं है, क्लियर है, सिर्फ हमारे पास यहाँ पे क्या है, चलो मैं यही बात कर लेता हूं, थर्ड केस को मैं यही डिस्कस कर लेता हूं, राइट। थर्ड केस में अगर हम बात करें कि भैया हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, वाई नहीं है, मतलब एक्स है और वाई डैश है, राइट। ये हमारे पास आ रहा, इसमें सिर्फ हमारे पास क्या आ रहा है, एक्स और वाई डैश आ रहा है, वाई नहीं आ रहा। भैया वाई नहीं आ रहा तो भी इसका पार्शियल डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो उस वाले केस में भी हमारे पास यही कहानी आएगी, है ना, कोई चेंज नहीं आएगा, ये की केस बनेगा इस वाले में भी। अब बात के, बात करते हैं सुन फोर्थ केस में कि यार एक्स नहीं है वो, मतलब हमारे पास यहाँ पे क्या हो, एक्स नहीं हो, मतलब वाई और वाई डैश हो एफ के अंदर, है ना। तो उस वाले केस में हमारे पास यहाँ पे केस बनता है और वो ये बनता है f minus y dash del f by del y dash is equal to c. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाती है, इसकी फॉर्म आ जाती है। सुन ये एफ ही है जो ये वाला एफ है ना, कोई चेंज नहीं, क्लियर है। अब आप बोलोगे गुरुजी ये कैसे है, तो यार ये हमारे पास डेरिवेशन से निकलता है ना, इसी से ये डिराइव होता है, क्लियर है। तो मैं डेरिवेशन में घुसने की जरूरत नहीं, हमें याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन को इसमें अप्लाई करना होता है, क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करते हैं, राइट। और ये मैंने आपको समझाने की कोशिश करूंगा कैसे ये यूजफुल है। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन आया कि show that the general solution of this Euler equation one upon y under root of one plus y dash square is this, है ना। ये हमारे पास एक सर्कल है, तो आपसे पूछा जा रहा है कि भैया इस फंक्शन का जो एक्सट्रीमल आएगा वो एक सर्कल आएगा, राइट। अब आप देखिए सुन यहाँ पे जो हमारे पास एफ दे रखा है वो क्या दे रखा है भैया, one upon y under root of one plus y dash square. तो भैया यहाँ पे आप देख रहे हो इस एफ के अंदर एक्स नहीं आ रहा है, और अभी मैंने आपके सामने बताया था कि जब भी हमारे पास फंक्शनल में एक्स नहीं आता है तो उसकी जो टर्म होती है वो हमारे पास क्या होती है, सुन वो होती है f minus y dash del f by del y dash is equal to c. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाती है, इसकी यूलर लैग्रांज इक्वेशन हो जाती है। तो यार ये जो एफ है इसकी वैल्यू रखेंगे, ये माइनस है ना, एफ माइनस है ना, तो one upon y under root of one plus y dash square y dash, सुन इसको वाई डैश के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो ना, तो वन अपॉन वाई तो कांस्टेंट है और इसका हम डेरिवेटिव करेंगे तो ये अंडर रूट है। तो सुन जब भी हम किसी रूट का डेरिवेटिव करते हैं तो हम जानते हैं कि डिफरेंशिएशन ऑफ रूट एक्स जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, सुन one upon two root x हो जाता है, क्लियर है। तो यहाँ पे ये आएगा, तो ये आएगा one upon two under root of one plus y dash square, और वाई डैश स्क्वायर का जो हो जाएगा वो टू वाई डैश आ जाएगा इज इक्वल टू सी. यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। बेटा टू से टू कैंसिल हो गया। नाउ ये आएगा one upon y under root of one plus y dash square minus ये आ जाएगा y dash square and under root of one plus y dash square into y is equal to c. भैया ये जो वाई है इसको तो आप उधर ले लो और ये जो under root one plus y dash square इसका एलसीएम ले लीजिए। तो इस, चलो मैं इसका यहाँ पे पूरे का एलसीएम ले लेता हूँ ताकि बीमारी खत्म है ना। जब ये आएगा तो सुन ये से मल्टीप्लाई होगा तो ये आएगा वाई डैश स्क्वायर माइनस का y dash square is equal to c हो जाएगा। भैया ये टर्म से ये टर्म हमारे पास क्या हो गई, कैंसिल हो गई, क्लियर है। अब सुन यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे वन अपॉन ये आ रहा है इज इक्वल टू सी, तो मैं एक काम करता हूँ इसको उल्टा कर लेता हूँ, तो ये आएगा one plus y dash square is equal to ये वन बाई सी आ जाएगा। तो मैं इसको नया कॉन्स्टेंट मान लेता हूँ सी डैश, ताकि थोड़ा ईजी रहेगा है ना मैनेज करना। तो सुनिए हमारे पास क्या आएगा, under root of one plus y dash square is equal to ये आएगा सी डैश बाय वाई। भैया इसका होल स्क्वायर कर दीजिए, मैं इसको होल स्क्वायर करके सिंप्लीफाई करता हूँ। सुनिए यहाँ से मैं इरेज कर देता हूँ इसको, है ना, और इसको सिंप्लीफाई करता हूँ। तो सुनिए ये आएगा हमारे पास one plus y dash square, सुन दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा सी डैश का स्क्वायर अपॉन वाई स्क्वायर आएगा। सुन उसको उधर ले जाते हैं तो y dash square is equal to ये आएगा हमारे पास सी डैश का square and upon y square minus का वन। देन इसका हम क्या करेंगे, सुन अंडर रूट ले लेते हैं तो यार ये आएगा हमारे पास सी डैश स्क्वायर और इसका एलसीएम लेंगे तो माइनस का वाई स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा, ये वाई आ जाएगा। क्लियर है। अब इसमें हम जानते हैं यहाँ पे कि ये वाई डैश है, इसको हम लिखेंगे d y by d x is equal to ये आएगा under root of c dash का स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर अपॉन वाई। बेटा टर्म को यहाँ पे क्या कर लीजिए, अलग अलग कर दीजिए, तो वाई अपॉन सी डैश का स्क्वायर माइनस का y square d y is equal to ये क्या आएगा, डी एक्स आएगा। सो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, इसको इंटीग्रेट कर लेंगे और यहाँ पे एक नया कांस्टेंट मान लेते हैं। मैं इसको सी वन ले लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा, और इसको मैं सी टू ले लेता हूँ, ठीक है ना। नाउ अब हम देखेंगे सुन यहाँ पे देख रहे हो ये कि इसको नीचे वाले को टी मान लीजिए आप, नीचे वाले को टी मानेंगे तो ऊपर वाला डी टी बन रहा है। और कैसे देखिए आप, मैं अगर यहाँ लेता हूँ तो यार let one C one square minus y square is equal to मैंने ले लिया टी स्क्वायर, तो ये आएगा माइनस का two y d y is equal to two t d t, two से टू कैंसिल, बेटा हमारे पास यहाँ पे टी माइनस उधर चला जाएगा, तो इसकी जो वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या होगी यार, अगर आप देखेंगे तो इसमें ये आएगा हमारे पास वाई डी वाई की जगह माइनस का टी डी टी, और इसमें नीचे भी हमारे पास टी आएगा और इसकी वैल्यू करेंगे तो ये एक्स प्लस सी टू आ जाएगा। ना टी से टी कैंसिल और इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो टी आएगा और वो टी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आएगी। तो सुन मैं यहाँ पे इरेज कर रहा हूँ ताकि क्या आएगी थोड़ा चीज़ें आपको समझ में आए। तो सुन ये जो वैल्यू है ये टी से टी कैंसिल करेंगे, इसका इंटीग्रेशन आएगा तो वो आएगा माइनस का टी इज इक्वल टू ये आएगा हमारे पास एक्स प्लस सी टू आ जाएगा। सुन टी की वैल्यू यहाँ से आप रख दीजिए तो ये अंडर रूट आएगा, तो सुन टी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी c one square minus y square is equal to x plus c two. सुन दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए तो ये आएगा c one square minus y square is equal to x plus c two का होल स्क्वायर। भैया वाई स्क्वायर को उधर लेके जाइए तो एक्स प्लस सी टू का whole square plus y square is equal to c one square. इसमें सी वन सी टू को यहाँ पे इसने एच और के ले लिया है ना, तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका आंसर आएगा। तो इस तरह से आप बहुत इजीली इस टाइप के क्वेश्चंस को कर सकते हैं और यही मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। इसमें मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो टॉपिक है ये CSIR NET के सिलेबस में भी, अगर आप CSIR NET exam की तैयारी करना चाह रहे हैं और अगर आप अगर आप calculus of variation के क्वेश्चन को और भी प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो मेरी कॉम्बैट सीरीज की बुक है CSIR NET की, ये अवेलेबल है Amazon पे, इसका बाय लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इसमें इसी टाइप की IIT JAM की भी अवेलेबल है, अगर आपको स्टूडेंट IIT JAM की तैयारी करना चाह रहे हैं तो यार इस बुक को आप बाय कर सकते हैं। काफी सारे क्वेश्चंस मैंने दिए हैं। सो इन कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन हमारे पास ये बोला जा रहा है कि एफ इज इक्वल टू ये आ रहा है x cube upon y dash square और हमारे पास ये दोनों कंडीशन दे रखी है और आपको इसको एक्सट्रीमाइज करना है। तो हम क्या करेंगे सुन, जब भी हमारे पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो हम जानते हैं कि ये हमारे पास आता है x y and y dash, तो हम जानते हैं del f by del y minus का d by d x of del f by del y dash is equal to zero. तो सुन यहाँ पे क्या करेंगे, आप देख रहे हैं सुन यहाँ पे y नहीं आ रहा है, y नहीं आ रहा तो ये टर्म जीरो हो जाएगी। तो हम जानते हैं कि मैंने आपको बताया था इसकी जो स्पेशल केस होता है वो हमारे पास क्या होता है, ये मैं आपको फिर से बताता हूँ, इज इक्वल टू जीरो। जब दोनों तरफ इंटीग्रेशन करेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, कांस्टेंट आ जाएगा। क्लियर है। अब हम जानते हैं यार ये हमारे पास एफ दे रखा है, अगर उसको मैं वाई डैश के रेस्पेक्ट पे डिफरेंशिएट करूंगा तो यार हम जानते हैं कि del by del y dash of X cube upon y dash square is equal to यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये सी आ जाएगा। सुनिए जो एक्स क्यूब है इसको तो बाहर निकाल दीजिए। अब one upon y dash square का आप क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन करेंगे। तो सुनिए ऊपर जाएगा तो इसका होगा माइनस का two upon y dash cube is equal to यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। क्लियर है ना। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं ना। तो वाई डैश क्यूब को मैं उधर ले जाता हूं, तो ये आ रहेगा माइनस का two x cube is equal to c y dash cube हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इसका क्यूब रूट कर देते हैं ना, दोनों तरफ क्या कर देते हैं, क्यूब रूट कर लेते हैं। तो सुन ये तो नया कांस्टेंट लेता हूं मैं, इसको सी वन ले लेता हूं ना। Y dash is equal to सुन ये हमारे पास आएगा माइनस का two power one by three x आ जाएगा। क्लियर है। सो सुन अब क्या करेंगे यार, ये सी वन है एंड uh, इसको लिख देंगे d y by d x is equal to minus का two power one by three सुनिए एक्स आ जाएगा। ना हम क्या करते हैं, इसको अलग अलग कर लेते हैं। तो d y is equal to soon c one को भी मैं इधर ले आता हूं, तो minus two upon one by three c one and ये आएगा एक्स डी एक्स। इस सुन इसको मैं एक नया कांस्टेंट ए मान लेता हूं और इसका मैं इंटीग्रेशन भी कर देता हूं, प्लस का यहाँ पे सी टू ले लीजिए आप। तो सुनिए आएगा वाई, इसको मैंने एक नया कांस्टेंट मान लिया ए एंड इसका इंटीग्रेशन होगा यहाँ पे x square by two plus का सी टू हो जाएगा। नाउ अब हमारे पास ये दो कंडीशन दे रखी है, इसको आप अप्लाई कर दीजिए। जब मैं फर्स्ट कंडीशन को यहाँ पे अप्लाई करूंगा, कौन सी वाली, ये वाली, तो बेटा जहां पर भी वाई है वहां पे जीरो रखिए, जहां पर एक्स है वहां पे वन रखिए, तो यार ये आएगा a by two plus c two आ जाएगा। नेक्स्ट दूसरी कंडीशन है, उसको हम अप्लाई करेंगे। तो जब दूसरी कंडीशन को आप अप्लाई करेंगे तो उस वाले केस में हमारे पास जो कंडीशन बनेगी वो क्या बनेगी, सुन ये वाली कंडीशन को अप्लाई कर रहा हूँ। तो जहां पर भी वाई है वहां पे थ्री और जहां पर भी एक्स है वहां टू रखेंगे तो फोर बाई टू, तो सुनिए आएगा टू ए प्लस का सी टू हो जाएगा, राइट। अगर आप इन दोनों को माइनस करते हैं, अगर मैं इसको नीचे लिखूं यहाँ पे, तो थ्री इज इक्वल टू ये आएगा टू ए माया प्लस का सी टू, और दोनों को माइनस करता हूँ तो सुनो आप देख रहे हो यार ये से ये कैंसिल हो जाएगा भैया, ये माइनस थ्री हो जाएगा और माइनस टू ए में से ए बाई टू गया तो ये आ जाएगा माइनस का थ्री बाई टू ए। तो आप देख रहे हैं यार थ्री से थ्री कैंसिल माइनस, तो सुन यहाँ से ए की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास कितनी आ जाएगी भैया, टू हो जाएगी। और जो ए की वैल्यू है इसको अगर आप यहाँ टू रखोगे तो सी टू की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या आ जाएगी, माइनस वन हो जाएगी, राइट। तो ये वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा, ए की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे टू हो रही है तो इसमें टू से टू कैंसिल, तो ये एक्स स्क्वायर आएगा, इसकी वैल्यू माइनस वन आ रही है तो इसमें एक्स स्क्वायर माइनस वन इसका क्या आ जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वन से two under root of one plus y dash square upon x d x, जहां पर ये दोनों कंडीशन दे रखी है और आपको इसको एक्सवाइज करना है। तो आप देख रहे हैं जो एफ है वो हमारे पास यह दे रखा है one plus y dash square upon x दे रखा है। तो हम जानते हैं इसके अंदर इसमें y नहीं आ रहा है और जब भी y नहीं आता है तो हमारे पास वो की हुई कंडीशन जो मैंने आपको बताई थी कि del f by del y dash is equal to यहाँ पे सी, सुन ये कंडीशन यहाँ पे बन जाएगी और यही कंडीशन हम यहाँ पे अप्लाई करके सॉल्व करेंगे। तो सुन यहाँ पे क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, del by del y dash and ये आएगा under root of one plus y dash square upon x is equal to c आ जाएगा। सुनिए जो वन अपॉन एक्स है इसको बाहर निकाल दीजिए क्योंकि इसका डेरिवेटिव तो होगा नहीं। नाउ इसको वाई डैश के रस्म करेंगे तो सुन अंडर रूट है, इसका डेरिवेटिव हमारे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, वन अपॉन ये आएगा two and under root of one plus y dash square और ये आएगा two y dash is equal to c. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। सुन टू से टू हम क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे ना, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो भैया यहां से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी y dash is equal to c x under root of one plus y dash square आएगा। दोनों तरफ इसको हम क्या कर लेते हैं भैया, होल स्क्वायर कर लेते हैं। तो यार ये आएगा c square x square and one plus y dash square करेंगे। इसमें जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप तो आप देख रहे हो ये वाई डैश स्क्वायर की टर्म को इधर लाएंगे तो ये सी स्क्वायर एक्स स्क्वायर उधर आके माइनस हो जाएगा। तो माइनस का c square x square into y dash square और c square x square one से मल्टीप्लाई होगा। तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। Now y dash square is equal to c square x square and under root of and one minus c square x square होगा। बेटा इसका अंडर रूट लेंगे तो ये आएगा c x and under root of one minus c square x square. और हम जानते हैं वाई डैश का मतलब होता है d y by d x. अब आप क्या कर लीजिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो d y is equal to ये आएगा c x upon under root of one minus x square c square d x आ जाएगा। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो भैया यहाँ पे एक नया कांस्टेंट सी टू ले लेंगे, जो हमारे पास one minus x square c square, इसको आप टी स्क्वायर अज्यूम कर लेंगे तो ये आएगा माइनस का two x c square d x is equal to ये आएगा टू टी डी टी। तो आप देख रहे हैं टू से टू कैंसिल। सुनिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स डी एक्स की जो वैल्यू होगी वो होगी t d t upon minus का सी स्क्वायर आएगा, राइट। यार ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रख देंगे तो सुन सॉल्व करेंगे तो यहाँ से तो ये वाई आ जाएगा एंड यहाँ पे जो सी तो कांस्टेंट है और सुन एक्स डी एक्स की भी जो वैल्यू आएगी वो आएगी t d t upon minus का सी स्क्वायर अपॉन इस यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू टी आ जाएगी एंड इस यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, प्लस का सी आ जाएगा। नाउ आप देखेंगे तो सुन टी से टी कैंसिल और आप देख रहे हो सी से सी भी हमारे पास एक कैंसिल आ रहा है ना, और ये सी टू एस वन। तो यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे तो सुन यहाँ पे हमारे पास इसका इंटीग्रेशन आएगा y is equal to ये तो माइनस का वन अपॉन सी आ रहा है एंड सुन यहाँ पे हमारे पास टी आ रहा है इसका इंटीग्रेशन एंड uh, बाकी तो माइनस भी आएगा, यहाँ पे तो माइनस बाहर लगा दिया मैंने, तो ये सी टू हो जाएगा। नाउ टी की वैल्यू उठा के रख दीजिए भैया, तो टी की वैल्यू जैसे ही रखेंगे तो यार ये हमारे पास y is equal to minus का वन अपॉन सी एंड इसकी जो वैल्यू होगी वो होगी under root of one minus x square c square and plus का सी टू आ जाएगा। नाउ हमारे पास एक कंडीशन दे रखी है, इस कंडीशन को यहाँ और इसको भी यहाँ अप्लाई करेंगे, यहाँ से हमारे पास कांस्टेंट की वैल्यू आ जाएगी। इसमें जैसे ये कंडीशन अप्लाई करेंगे, यहाँ पे ये दोनों कंडीशन अप्लाई करेंगे तो जो c है इसकी वैल्यू आएगी वन अपॉन रूट फाइव और इसमें जो सी टू है इसकी वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। सुन ये वैल्यू उठा के आप पुट करेंगे तो यार हमारे पास यहाँ जो आंसर आएगा, सुनिए चूंकि वन बाई रूट फाइव रखेंगे तो ये माइनस का रूट फाइव ऊपर हो जाएगा एंड सुन अंडर रूट ऑफ यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी one minus x square upon five हो जाएगा एंड सी टू यहाँ पे हमारे पास क्या रहा सुन टू, सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या होगा इसका आंसर होगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे पास यहाँ पे जो f दे रखा है वो ये दे रखा है y dash square minus y square. तो सुनिए यहाँ पे x नहीं है और जब भी x कंटेन नहीं करता तो हमारे पास जो इक्वेशन होती है वो होती है f minus y dash del f by del y dash is equal to c। अब सुनिए यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको अप्लाई करेंगे तो यार f हमारे पास दे रखा है y dash square minus y square, इसमें यहाँ पे y डैश और इसका डेरिवेटिव करेंगे with respect to y dash, तो भैया ये आएगा two y dash is equal to c हो जाएगा। नाउ जब इसको अप्लाई करेंगे तो y dash square minus y square minus का two y dash square is equal to यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, c आ जाएगा। नाउ अब जब इसको माइनस करेंगे तो माइनस का वाई स्क्वायर माइनस का y dash square is equal to c हो जाएगा। इसमें माइनस को उधर लेते हैं और इस कांस्टेंट को मैं थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, है ना। तो यार ये आ जाएगा हमारे पास y square plus y dash square. सुन इस कांस्टेंट को मैं सी स्क्वायर मान लेता हूँ, क्लियर है। माइनस उधर गया, नए कांस्टेंट को मैंने सी स्क्वायर मान लिया। Now y dash square is equal to c square minus y square, और हम जानते हैं यहाँ पे इसका अंडर लेंगे तो y dash is y dash is equal to ये आएगा c square minus y square. Now इसकी वैल्यू होती है d y by d x is equal to under root of c square minus y square आएगा। सुन यहाँ पे ले लेंगे तो ये आएगा d y upon c square minus y square is equal to d x. इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे नया कांस्टेंट आ जाएगा सी टू ले लीजिए। इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो होगा sine inverse y by c, है ना, इज इक्वल टू ये आएगा एक्स प्लस सी टू। इस साइन को उधर ले लीजिए तो y by c is equal to ये उधर जाएगा तो इसमें ये आएगा sine x plus c two या y इज इक्वल टू ये आएगा c sine x plus c two हो जाएगा। नाउ इसमें ये जो कंडीशन है इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास c एंड सी टू की वैल्यू हो जाएगी। अप्लाई करके देखते हैं इसमें क्या होता है। अल्टीमेटली ये जो हमारे पास कंडीशन है इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे तो यार y इज इक्वल टू हमारे पास ये आ रहा है c sine x plus c two है। सबसे पहले मैं ये कंडीशन अप्लाई करता हूँ तो जहां पर भी y है वहां पे जीरो और जहां x है वहां जीरो रखते हैं तो सुनिए आएगा c sin c टू हो जाएगा। नेक्स्ट एक और कंडीशन अप्लाई करते हैं ये वाली, है ना। तो ये कंडीशन जब इधर अप्लाई करेंगे तो यार यहाँ पे वन आएगा और ये आएगा c साइन और यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा सुन वन प्लस सी टू आ जाएगा। क्लियर है, ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। अब सुनो आप इसको देखिए यहाँ पे, चूंकि हमारे पास इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो आ रहा है, अगर मैं c को जीरो ले लूं, अगर मैं c को जीरो ले तो सुन यहाँ पे हमारे पास ट्रिवियल सॉल्यूशन आएगा, जबकि हमारे पास ये कंडीशन भी सेटिस्फाई करनी चाहिए, तो उस वाले केस में नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस कंडीशन को जब अप्लाई करेंगे तो यहाँ से सी टू जीरो हो जाएगा और ये सी टू को जीरो यहाँ रख दीजिए तो वन इज इक्वल टू ये आएगा c साइन वन हो जाएगा। तो यार c की जो वैल्यू होगी ये साइन वन इधर ले आइए तो वन अपॉन साइन वन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी सुन इसकी c की वैल्यू हो जाएगी। सुन ये दोनों वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे तो हमारे पास जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा y इज इक्वल टू सुन c की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही वन अपॉन साइन वन और सी टू जीरो आ रहा तो ये आएगा हमारे पास साइन एक्स। सुन ये हमारे पास क्या आएगा इसका फाइनल सॉल्यूशन आएगा। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हैं। सुनिए यार, ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए इसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप की और भी वीडियोस आप calculus of variation की देखना चाह रहे हैं, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट यहाँ पे जाके अवेलेबल है। सुनिए यहाँ पे CSIR NET या गेट या IIT JAM exam की तैयारी करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे क्वेश्चन का पूरा कलेक्शन है, आप यहाँ पे जाके क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.